Indian News Analysis के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है और आज के अपने इस वीडियो में हम एक रिपोर्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसको पब्लिश किया है ग्लोबल बिजनेस प्रेस ने, जहां पर यह दावा किया जा रहा है उनके द्वारा कि Malaysia ने भारत के लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को ठुकरा करके जो वो कोरिया का FA-50 है उसको सेलेक्ट कर लिया है और भारत के लिए एक बड़ा सेटबैक है। तो हम जानेंगे इस रिपोर्ट के बारे में पहले और हम ये भी जानेंगे इसमें कितनी सच्चाई है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। दोस्तों, आपको पता ही है कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को लेकर के भारत काफ़ी प्रयास कर रहा है कि इसके लिए एक, एक एक्सपोर्ट कस्टमर को ढूंढा जाए और इसी संदर्भ में बहुत सारे देशों से बातचीत भी चल रही है। लेकिन भारत Malaysia को एक पोटेंशियल बायर देख रहा है और बताया ये भी जाता है कि हो सकता है निकट भविष्य में Malaysia के द्वारा ये जो जहाज़ हैं ये खरीदे भी जाएं। लेकिन आपको याद होगा कुछ महीने पहले साउथ कोरिया के एक मीडिया हाउस ने एक आर्टिकल लिखा था जहां पर उन्होंने दावा किया था कि ऑलरेडी Malaysia ने साउथ कोरिया के FA-50 को सेलेक्ट कर लिया है और महज एक औपचारिकता ही बाकी है, उसके बाद ये जो जहाज़ हैं ये Malaysia को मिलने शुरू हो जाएंगे। लेकिन बाद में फिर FA-50 के मैन्युफैक्चरर्स ने, जो कि कोरिया एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ हैं, और Malaysia के ऑफिसर्स को इस चीज़ का खंडन करना पड़ा कि ऐसा कुछ भी अभी नहीं हुआ है। और एक बार फिर से उसी से मिलता जुलता जो आर्टिकल है वो सामने आया है। आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि हाल ही में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के चेयरमैन और managing director R Madhavan sir ने यह बताया था कि इस समय कई साउथ ईस्ट एशियन नेशन हैं जो कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को लेकर के काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं और हो सकता है बहुत जल्द एक कस्टमर LCA Tejas को मिल भी जाए। LCA Tejas का जो मेन कॉम्पिटिटर माना जा रहा है वो FA-50 माना जा रहा है, लेकिन तुर्की का जो हुरजेट है उसको भी बहुत सारे मीडिया हाउसेज ने एक प्रबल दावेदार के तौर पर दिखाया है जो कि अभी बनके तैयार भी नहीं हुआ है। वहीं ये जो संस्था जिसने अभी हाल ही में ये आर्टिकल लिखा है, इसका ये दावा है कि रॉयल मलेशियन एयरफोर्स के जो चीफ हैं उन्होंने हाल ही में कोरिया में जो FA-50 के मैन्युफैक्चरर्स हैं उनसे बातचीत की है और बताया ये भी जा रहा है कि उन्होंने दूसरे फाइटर एयरक्राफ्ट की तुलना में FA-50 पर जो भरोसा है वो ज़्यादा दिखाया है, क्योंकि उनका ये मानना है कि ये काफ़ी affordable और एफिशिएंट supersonic platform है जो कि Malaysia की सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरा कर सकता है। लेकिन उन्होंने ये कभी नहीं बताया कि क्या वाकई ये बातचीत हुई है या नहीं। यानी जिस भी मीडिया हाउस ने ये आर्टिकल लिखा है इसने क्लियर रूप से अभी तक ये नहीं बताया कि बातचीत कहाँ हुई और किसके किसके बीच में हुई है। ये सिर्फ यहाँ पर सोर्सेज के हवाले से लिखा गया आर्टिकल है। बताया तो ये भी जाता है कि जो अभी हाल ही में आम चुनाव होने वाले हैं Malaysia में, अगर यही सरकार सेलेक्ट होकर वापस आती है तो ये FA-50 की जो डील है वो साइन कर ली जाएगी। यानी कि इनका दावा है कि पहली बात तो Malaysia के जो वायुसेना प्रमुख हैं उन्होंने किसी से बात करी है साउथ, आ, साउथ कोरिया में। उसके बाद इनका ये कहना है कि अगर दोबारा ये सरकार आती है तो FA-50 की जो डील है वो फाइनल कर ली जाएगी। आपको हम बताना चाहेंगे कि वर्ष 2010 में जब मिग 29 और F5 जो ई फाइटर एयरक्राफ्ट हैं उनके रिटायरमेंट की बात रॉयल मलेशियन एयरफोर्स के द्वारा की गई थी, तो उसी समय जो है नए एयरक्राफ्ट की तलाश भी शुरू की गई थी और उस समय रशियन फाइटर एयरक्राफ्ट जैसे कि याक 130, मिग 35 को प्रबल दावेदार माना जा रहा था। लेकिन बाद में light combat aircraft Tejas, FA-50 और जो JF-17 thunder हैं इनको भी इस लिस्ट में शामिल किया गया। क्योंकि Malaysia पहले से मिग 29 की परफॉर्मेंस से खुश नहीं है, इसलिए ये माना जाने लगा कि मिग 35 के कोई भी चांसेस नहीं है, जो कि आगे चल के बात सही भी हुई है। वहीं इस आर्टिकल में दावा ये भी किया जाता है कि खुद Malaysia के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं वो भी FA-50 को लेकर के बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं और उन्होंने इस प्लेटफॉर्म को काफ़ी रिलायबल प्लेटफॉर्म घोषित किया है और कहा है कि इसकी जो रेपुटेशन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। बताया तो ये भी जाता है आर्टिकल में कि एक सीनियर जो कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ के ऑफिशियल हैं उन्होंने कंफर्म भी किया कि Malaysia के साथ जो एडवांस लेवल की वार्तालाप है वो ऑलरेडी शुरू की गई है और बहुत जल्द दोनों के दोनों देशों के बीच में जो इसको लेकर के आगे कदम है उठाए जाएंगे। आपको हम यहाँ पर यह बताना चाहेंगे कि हाल ही में आ, कोरिया की कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे भी साइन किया था, जहाँ पर डिफेंस कॉपरेशन को बढ़ाने की बात की गई थी, लेकिन कभी भी वहाँ पर इस चीज़ का जिक्र नहीं हुआ कि FA-50 की जो डील है वो फाइनल कर ली गई हो। खैर, अब बात करते हैं इस आर्टिकल की सच्चाई कितनी है, क्या वाकई Malaysia ने ऐसा कोई कदम उठाया है? तो दोस्तों, ना तो ये आर्टिकल Malaysia के जो ऑफिशियल बयान पर आधारित है, ना ही इसका कोरिया के कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट से इस समय इसका कोई लेना देना है और अभी इस पे भरोसा करना जल्दबाजी होगी। हो सकता है कि ऐसे कदम उठाए भी गए हों, हो सकता है ना भी उठाए गए हों, इसलिए अभी इस प्रकार के जो मीडिया आर्टिकल्स हैं इन पर भरोसा करना सही नहीं है। क्योंकि अब यहाँ पे कुछ पॉइंट आपको हम बताना चाहेंगे। इस आर्टिकल में लिखा है कि FA-50 एक रिलायबल प्लेटफॉर्म है, तो दोस्तों तेजस भी एक रिलायबल प्लेटफॉर्म है। इनफैक्ट तेजस की जो परफॉर्मेंस है वो अपने कैटेगरी की one of the best aircraft में गिना जाता है। तेजस तेजस का जो स्ट्राइक पैकेज है, तेजस का जो एवियोनिक्स है, तेजस का जो ओवरऑल पूरा का पूरा पैकेज है वो अपने आप में एक कंप्लीट पैकेज है। इनफैक्ट जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के ऑफर हैं वो भी किसी दूसरे देश की तुलना में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं। भारत ने ना सिर्फ लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट का ऑफर किया है बल्कि Malaysia के जो रशियन एयरक्राफ्ट हैं उनकी मेंटेनेंस की बात भी कही है और भारत ने पूरा का पूरा एक जो MRO फैसिलिटी है उसको भी स्टैब्लिश करने की बात वहाँ पर करी है। इसलिए अभी कोई भी जो रक्षा विशेषज्ञ है खासकर भारत का, वो इस चीज़ पर भरोसा नहीं करता कि इस आर्टिकल में कोई सच्चाई होगी। हाँ, ये बात है कि जो FA-50 का निर्माण किया गया था ये साउथ कोरिया ने लॉकहीड मार्टिन के साथ कोलैबोरेशन में किया था और इसका जो निर्माण कार्य शुरू हुआ था वो 1990 के दशक में हुआ था और 2005 में इसको सर्विस में इंडक्ट कर लिया गया था। और इसमें भी सेम वही इंजन इस्तेमाल किया जाता है जो कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस में किया जाता है, जो कि है जनरल इलेक्ट्रिक का F404। तो यहाँ पर अभी कुछ भी कंफर्म कह पाना मुश्किल है। हो सकता है आने वाले समय में तेजस को सेलेक्ट भी कर लिया जाए, हो सकता है ना भी किया जाए, लेकिन अभी Malaysia कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं दिया है। और आपको हम बता दें कि हाल ही में एक मीडिया अपडेट सामने आई थी जहां पर Malaysia 2023 के पहले ऐसा कोई भी निर्णय लेने की स्थिति में नहीं है। माना जा रहा है कि मार्च 2023 तक ही Malaysia इस स्थिति में पहुंचेगा कि वो इस पूरे के पूरे एयरक्राफ्ट प्रोक्योरमेंट पे एक बड़ा निर्णय ले सके। और अभी हाल ही में आपको हम बता दें कि कुछ सोर्सेज ये भी बता रहे हैं कि Malaysia का एक पूरा डेलीगेशन भारत पहुंच सकता है, जहां पर वो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट का पूरा इंस्पेक्शन करेंगे, इसके बारे में जानकारी लेंगे। और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को लेकर के ये कहा जा रहा है कि वो एक डिटेल्ड रिप्रेजेंटेशन उनके सामने रखेंगे। यानी खुद अभी Malaysia की रिसर्च इस मामले में पूरी नहीं हुई है। Malaysia अभी तक ये कंफर्म नहीं कर पाया है कि कौन सा फाइटर एयरक्राफ्ट Malaysia की सर्विस में इंडक्ट किया जाना है। जितने भी आर्टिकल लिखे जाते हैं ये किसी भी जो एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर हैं इनके किसी ऑफिशियल बयान को लेकर के तोड़ मरोड़ के पेश किए जा रहे हैं और बाद बाद में ये गलत भी होते रहे हैं। हो सकता है इस आर्टिकल में कुछ सच्चाई भी हो, लेकिन अभी जिस प्रकार के माहौल लग रहे हैं पूरे के पूरे एयरक्राफ्ट प्रोक्योरमेंट प्रोग्राम में, उसको देख करके कुछ भी अभी कमिट कर पाना, कुछ भी कमेंट कर पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। और तेजस के लिए भी काफ़ी ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट माना जा रहा है। हालांकि पाकिस्तानी इस चीज़ को काफ़ी सेलिब्रेट कर रहे हैं, उनको लगता है कि बहुत बड़ा भारत को सेटबैक हो गया है। ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर तेजस सेलेक्ट किया जाता है तब भी अच्छी बात है, नहीं किया जाता है तब भी अच्छी बात है। तो इसमें भारत को तो कोई नुकसान नहीं है। भारत इन तेजस एयरक्राफ्ट के एक्सपोर्ट के दम पे जिंदा नहीं है। हो सकता है आज अगर Malaysia ना भी ले, ऐसा तो है नहीं कि तेजस ख़राब है, कोई उसको ख़रीदेगा नहीं। तो ये चीज़ उनका सेंस ही अलग होता है, उनसे बात ही नहीं करना उस बारे में। लेकिन फिर भी अभी तक इस पूरे के पूरे जो प्रोक्योरमेंट प्रोग्राम है उस पर कोई भी निर्णय निकल के सामने नहीं आया है। तो फिलहाल की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।